नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Uttarakhand Achievers में आपका स्वागत है। जैसे कि आप सभी लोगों को डाउट है किसी न किसी क्वेश्चन में तो आयोग द्वारा एक लिंक जारी किया गया है प्रत्यावेदन के लिए कि आप 17 तारीख तक प्रत्यावेदन कर सकते हो उस प्रश्न में। अगर आपको डाउट है तो आपको उसका प्रूफ अपलोड करना पड़ेगा साइट पे, तो आप कैसे प्रत्यावेदन कर सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, आप डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा, वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ही आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करोगे आपको यूकेएसएससी की साइट खुल जाएगी। ठीक है, आपको स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो नीचे पे आपको यहाँ पे लिखा मिलेगा आंसर की, देखिए लिखा है आंसर की ऑनलाइन ऑब्जेक्शन, तो आपको उसके नीचे इस पर क्लिक कर देना है। Answer key for all exam and online objection. आप जैसे ही इस पर क्लिक कर दोगे आपका नया इंटरफेस खुलेगा। आप उसको भी नीचे स्क्रॉल करना तो आपको नीचे लिखा मिलेगा उत्तर कुंजी पदवार एवं ऑनलाइन प्रत्यावेदन, आपको ये वाला इंटरफेस मिलेगा। आपको देखना है, देखो अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके डाउनलोड हो जाएंगे आंसर्स की। ठीक है, आपको वो डाउनलोड नहीं करना है। आपको क्या करना है, आप किस शिफ्ट में बैठे हुए थे पहले आपको इसका ध्यान रखना है, फर्स्ट शिफ्ट में थे या सेकंड शिफ्ट में थे। आपने उस शिफ्ट पे क्या करना है, टच करना है। सपोज मैं सेकंड शिफ्ट पे था तो मैं इस पर टच करता हूँ तो क्या होगा, नया इंटरफेस खुल जाएगा। वो कुछ ऐसा होगा, उसमें लिखा होगा L assistant teacher L T online objection और शिफ्ट टू। ठीक है, यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी लिखी हुई होगी। ठीक है, अगर आपको चेंज करनी है या फिर गलती से किसी और की होगी तो आप स्विच अकाउंट करके उसे चेंज कर सकते हो। फिर इंस्ट्रक्शन को पढ़िए, उसके नीचे तुरंत एक इंस्ट्रक्शन दिया है कि जब भी आप अपनी कोई प्रूफ जमा कर रहे हो पीडीएफ की फॉर्म में, ये ध्यान रखना पीडीएफ की फॉर्म में जमा करना है, फ़ोटो नहीं अपलोड करनी। फ़ोटो अपलोड करोगे तो प्रत्यावेदन रद्द मान दिया जाएगा, ऑब्जेक्शन नहीं होगा। देखिए, जब भी आप अपनी आईडी प्रूफ अपलोड करते हुए इस समय कृपया अपने रोल नंबर, विषय, प्रश्न पत्र सेट और प्रश्न संख्या को पीडीएफ के शीर्ष पर उल्लेख करें, अन्यथा ऑब्जेक्शन मान्य नहीं होगा। अगर आपने इन सब में से कुछ भी चीज़ छोड़ दी है तो आपका ऑब्जेक्शन मान्य नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। फिर आपको क्या करना है, थोड़ा स्क्रॉल कीजिए, वहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, ये डिटेल मिलेगी। यहाँ पे आपको अपना कैंडिडेट का रोल नंबर भरना है, एलटी का, यहाँ पे अपना नाम, father's name, date of birth. जब आप ये फिल कर लोगे फिर स्क्रॉल करना तो आपको यहाँ पे मिलेगा कि आपका कौन सा सब्जेक्ट है। आप सब्जेक्ट को चूज़ करने के लिए यहाँ पे ये ड्रॉप कैप बनी है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपका देखिए क्या हो जाएगा। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सब्जेक्ट्स की लिस्ट खुल जाएगी। फिर आप इनमें से जितने सब्जेक्ट हैं आप अपना सब्जेक्ट सर्च कीजिएगा और उस पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके नीचे जो शिफ्ट लिखा हुआ है, शिफ्ट ये वाला, ठीक है, शिफ्ट टू दो से चार, इस पर भी ऑटोमेटिकली टिक हो जाएगा। अगर टिक नहीं हो तो आपको टिक करना पड़ेगा। ठीक है, आप जैसे ही वो चूज़ करोगे उसके बाद अपनी बुकलेट सीरीज़ को चूज़ करोगे। आपके पास ए सेट आया था, बी सेट या सी सेट या डी सेट, इन चारों में से कौन सा सेट आया था आप वो चूज़ करोगे। फिर उसके बाद यहाँ पे आप अपना क्वेश्चन चूज़ करोगे। एक से लेकर, जैसे आप इस पर सेलेक्ट करोगे तो एक से लेके सौ तक के क्वेश्चंस के नंबर लिखे हैं। आपको उस क्वेश्चन का नंबर चूज़ करना है जिस पे आपको डाउट है। तो जैसे आप चूज़ करोगे वो नंबर यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि सेलेक्ट your option, ठीक है। जो आंसर का ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कीजिए। आपको यहाँ पे क्या करना है, आप आपने जो आंसर दिया है, ध्यान रखिए, देखिए क्या लिखा हुआ है, कृपा कृपया आयोग के उत्तर का चयन ना करें, केवल अपने उत्तर का चयन करें। यानी कि जो आपने ओएमआर सीट में टिक किया था, A option, B option, C option या डी ऑप्शन, जिस ऑप्शन पे आपने टच किया था आपको उस पर क्लिक करना है। अगर आपको लगता है कि वो ऑप्शन सही नहीं है तो बाकी ती, तीन अलग चीज़ें और दी हैं कि रॉन्ग आंसर, ठीक है, out of syllabus, all options are wrong. तो आपको इनमें से जिस पे लगता है कि ये वाला ऑप्शन सही है आप उन पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। हो सकता है आपने ए बी सी डी तीन ऑप्शन पे क्लिक ना किया हो, ये सोच के कि क्वेश्चन गलत है तो आप इस पर क्लिक कीजिए। आपको लगा कि वो सिलेबस से बाहर है तो आप इस पर क्लिक कीजिए, और आपको लगता है कुछ नहीं है तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। जब आप इन पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने नीचे स्क्रॉल करना, ठीक है, जैसे आपने रॉन्ग आंसर पे क्लिक कर दिया है तो रॉन्ग आंसर लिखा आ जाएगा। फिर उसके बाद देखिए फिर लिखा हुआ है इन जो ये लिखी हुई हैं wrong answer out of syllabus और ऑल ऑप्शंस आर रॉन्ग, उनके बारे में कहा गया है कि if question is mentioned wrong answer, तो यानी कि आंसर गलत है। If question is mentioned out of syllabus तो सिलेबस के बाहर है, और यदि लिखा हुआ है कि uh, क्या ऑप्शन चॉइस आर रॉन्ग तो क्या है, सारे ऑप्शंस क्या हैं, गलत हैं। आपको इनमें से कोई एक सेलेक्ट करना जरूरी है, अगर नहीं करोगे तो ऑब्जेक्शन मान्य नहीं होगा। आयोग ने साफ साफ लिखा है ऑब्जेक्शन मान्य नहीं होगा, ठीक है। फिर आप जरा थोड़ा स्क्रॉल करोगे डाउन के लिए आपको मिलेगा कैंडिडेट करेक्ट ऑप्शन। जो आपने वहाँ पे ऑप्शन अभी तक ऊपर लिखा ना ए बी सी या डी, तो आपने जो जैसे आपने लिख दिया ऑप्शन ए, तो ऊपर ऑप्शन ए सेलेक्ट किया, यहाँ पे उसके आगे जो लिखा हुआ है आप उसे सेलेक्ट करोगे। एग्जाम्पल जैसे एक प्रश्न आया हुआ था कि आरटीई के तहत कितनी प्रतिशत सीटें निजी विद्यालयों में क्या की गई हैं, जो एस सी एस टी के बच्चों के लिए है वो फिक्स की गई हैं। तो माना मेरा आंसर है पच्चीस प्रतिशत, तो मैं यहाँ पे पच्चीस प्रतिशत लिखूँगा। लेकिन अगर ऑप्शन ए है तो मैं यहाँ पे ऑप्शन ए सेलेक्ट करूँगा। देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन ए सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ ऑप्शन सेलेक्ट होगा और यहाँ पे आप क्या करोगे, वो लिखोगे पच्चीस परसेंट, ठीक है। फिर आप स्क्रॉल करना डाउनवर्ड तो आपको नीचे पे फिर यही लिखा मिलेगा जो सबसे पहले लिखा हुआ था कि जब आप पीडीएफ बनाओगे तो पीडीएफ के ऊपर क्या करोगे, रोल नंबर, सब्जेक्ट, प्रश्न पत्र और प्रश्न संख्या लिखना जरूरी है, तब जाके आपका ऑब्जेक्शन मान्य होगा।
ठीक है, फिर आप क्या करोगे, थोड़ा स्क्रॉल करना डाउनवर्ड, तो आपको मिलेगा एक ऐड फाइल। आपने जो पीडीएफ बनाई है, ध्यान रखिएगा पीडीएफ कह रहा हूँ अभी भी, फ़ोटो मत डाल देना। पीडीएफ जो बनाई है उसको ऐड फाइल करना। ऐड फाइल करते ही आपका कुछ ऐसा वाला खुलेगा। इसमें आप क्या करना, सेलेक्ट करना और जहाँ वो फ़ोटो पड़ी है या पीडीएफ पड़ी है उसे यहाँ अपलोड कर देना। जैसे ही अपलोड करोगे नीचे एक सबमिट का बटन है, आपके पास उस सबमिट का बटन आ जाएगा। आप उस सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर दोगे, आपका एक प्रत्यावेदन एक प्रश्न के लिए आयोग के पास जमा हो चुका है। अगर आपको एक से ज़्यादा प्रश्न में डाउट है तो आपको ये प्रक्रिया पूरी शुरू से दोहरानी पड़ेगी। ठीक है, हर चीज़ आपको ऊपर से दोबारा करनी पड़ेगी, तब जाके आपके दूसरे प्रश्न के लिए प्रत्यावेदन जमा होगा। अगर आपके दो से ज़्यादा हैं तो ये प्रक्रिया आपको उतनी बार दोहरानी पड़ेगी। ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Please like, subscribe and share.